वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ध्यान से और साथ ही साथ सुनिएगा मेरे बताए tips.
Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Rashmi Sachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
शुरुआत करेंगे हम कढ़ाई से। गैस पर मैंने कढ़ाई रख ली है, गैस ऑन कर ली है। अब इसमें हम डालेंगे चार टेबलस्पून घी। इसमें घी टोटल जो घी यूज़ करेंगे, मैं यहाँ पर ले रही हूँ तीन सौ ग्राम आटा और डेढ़ सौ ग्राम घी। तो घी को आप इस तरह से इस्तेमाल करिएगा कि आटे को भूनने के लिए भी आपका बचा रहे। तो यहाँ पर मेरे पास ये बारीक वाली गोंद है। गोंद को अब हम भूनेंगे तो पूरी गोंद नहीं भूनूँगी क्योंकि ये गोंद काफ़ी ज़्यादा है, सिर्फ पचास ग्राम के लगभग या दो चम्मच के लगभग, क्योंकि मैं यहाँ पर आटा इस्तेमाल करनी, करने वाली हूँ तीन सौ ग्राम के लगभग। तीन सौ ग्राम आटे में हम डेढ़ सौ ग्राम घी का इस्तेमाल करेंगे। देखिए गोंद मेरी बारीक है, अगर आपके पास मोटी गोंद है तो उसे बाद में तोड़ ज़रूर लीजिएगा, किसी चीज़ से कूट लीजिएगा। मीडियम फ्लेम रखते हुए गोंद को अच्छे से भून लेना है। गोंद कच्ची नहीं रहनी चाहिए, उसके लिए फ्लेम को आप मेंटेन रखते हुए इसे थोड़ा सा एक मिनट तक ज़रूर भूनें। अगर ये कच्ची रह गई तो दांतों में बहुत बुरी तरह से चिपकेगी। अब हम गोंद को निकाल लेते हैं कढ़ाई से। कढ़ाई में हम ऐसे ही बिना घी डाले जो थोड़ा बहुत घी रह गया होगा, इसमें कुछ ये मेवे हैं बारीक कटे हुए, इसमें किशमिश है और पिस्ता है और बादाम और काजू है, बहुत थोड़ा सा डालना है, इसमें ज़्यादा नहीं जाएगा। आप चाहें तो बिना मेवा डाले भी इसको बना सकते हैं। मेवा भी मैंने भून कर निकाल लिया है। अब हम इसमें डालेंगे फिर से चार बड़े चम्मच घी, क्योंकि अब हम भूनेंगे आटा। तो शुरुआत में मैं चार चम्मच ले रही हूँ, लेकिन बीच-बीच में मैं घी ऐड करती जाऊँगी, इसलिए आपको सारा घी, अगर आपने डेढ़ सौ ग्राम लिया हुआ है घी, पचास ग्राम आप यूज़ कर लीजिएगा। पहले भूनने में सौ ग्राम आप आटे के लिए बचा के रखिएगा। तो मैंने यहाँ पर तीन सौ ग्राम आटा डाल दिया है, गेहूँ का आटा है ये। इसे मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे, अच्छी तरह से भूनना है जिससे कि खुशबू अच्छी सी आए। देखिए बीच-बीच में हम इसमें घी डालते जाएंगे। आटा को बहुत अच्छी तरह से भूनना है। आप सभी जानते हैं आटा जब भुन जाता है तो बहुत अच्छी खुशबू आने लगती है। जलने से बचाना है, कच्चा नहीं रखना है, नहीं तो लड्डू जल्दी ख़राब हो जाएंगे, अच्छे नहीं बनेंगे। देख रहे हैं ना, मैंने बीच-बीच में ऐसे घी डाल करके आटे को एकदम मुलायम, अब आटे का कलर चेंज हो गया है तो एकदम आपको दिख भी रहा होगा कि इसमें इतना अच्छा मोयन दिख रहा है। अब हम इसे निकाल लेते हैं, बाहर उतार कर रख लेते हैं और इसे थोड़ा सा ठंडा होना देते होने देते हैं। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, बहुत ज़्यादा गर्म इतना रहना चाहिए कि आपके हाथ लड्डू बनाने के लिए सह पाएँ। इसमें हम जो चीनी का इस्तेमाल करेंगे वो बूरा चीनी होगी। तो देखिए मैंने तीन कप यहाँ पर आटा लिया था, तो यहाँ पर सबसे पहले दो कप बूरा चीनी डालूंगी। आप बाकी आप टेस्ट कर लीजिएगा इसको मिक्स करके, अगर आपको लगे कम मीठा है तो आप आधा कप या और डालना चाहें तो और भी डाल सकते हैं।
इन केस अगर आपका जो ये मिश्रण है ये रूखा रह जाए, ड्राई हो जाए और आपको लगे कि लड्डू नहीं बन पा रहे हैं, तो आप इसमें घी को मेल्ट करके डाल दीजिएगा, गरम-गरम घी डाल दीजिएगा और चम्मच से मिक्स कर दीजिएगा। तो देखिए चीनी मैंने डाल ली है और बाकी का जो गोंद है वो भी डाल दिया है, मेवे भी डाल देंगे। गोंद में बहुत घी अब्जॉर्ब होता है, गोंद पूरा घी पी जाता है और साथ ही साथ हमारे मेवे में भी घी था। तो सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर दिया है। पानी का यहाँ पर कोई भी इस्तेमाल नहीं होगा, किसी भी चाशनी का नहीं होगा, इसलिए घी का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद में मैं इसमें डाल रही हूँ इलायची का थोड़ा सा कुटी हुई इलायची या इलायची का पाउडर, हरी इलायची का। अब देखिए हाथों से इस तरह से मसलना है, बहुत अच्छे से रगड़ना है, तो आपका जो कलर है वो ऐसा ही आ जाएगा लड्डू का, मिश्रण का। और अब इसके हम लड्डू बनाएंगे। देखिए बहुत टेस्टी लड्डू होते हैं बिना चाशनी के और काफ़ी जल्दी बन भी जाते हैं। इसे देख रहे हैं जैसे मैं हाथों से रगड़ रही हूँ, मेन टेक्निक यही है, आप थोड़ा ताकत लगाते हुए दोनों हथेली के बीच में मिश्रण को रख करके या एक बार में आप पूरा कढ़ाई में जितना देख रहे हैं अच्छे से मसल डालिएगा दोनों हथेली के बीच में ला करके, और बस इसके आसानी से लड्डू आप बनाकर तैयार कर लीजिए। देखिए लड्डू बनाने से जो आप बैटर लें, पहले मिश्रण लें थोड़ा सा, उसे आप ज़रूर मसलें इस तरह से, और देखिए सारे लड्डू फटाफट बनकर आपके तैयार हो जाएंगे। बहुत कम सामग्री का इस्तेमाल हुआ है, तो आप चाहें तो इसे ज़रूर ट्राई करें। आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, इसे शेयर कर दीजिए, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब।